Hey everyone, welcome to CUET Hindi medium. कैसे भाई आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे, बहुत मस्त होंगे। तो आज हम करने वाले हैं वन शॉट, हमारा चैप्टर नंबर टेन मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, इसका वन शॉट हम करने वाले हैं। और ये वन शॉट मैं आपको मिनिमाइज करके दूंगी, मतलब ज्यादा इलेबोरेशन रखूंगी बट आपका टाइम ज्यादा कंज्यूम मैं नहीं करने वाली हूँ। कम से कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा ज्ञान देने की मेरी कोशिश रहेगी। और जो हमको करना है वो ये हमको करना है कि भाई जो हमारे सूक्ष्म जीव हैं वो सूक्ष्म जीव कहाँ कहाँ आपके घरेलू में, औद्योगिक, वाहित उपचार में, बायोगैस में, जैव नियंत्रण में या फिर जैव उर्वरक के रूप में हम इस्तेमाल करते हैं। ये पांच जगह पे हमको इसका यूज पढ़ना और हम फटाफट पांच पांच मिनट के हिसाब से इसको पढ़ने वाले हैं। पहले आपको एक बार जानो, देखो हमारे आसपास ना बहुत सारे सूक्ष्म जीव होते हैं। अगर आपको किसी को ये लगता है कि सूक्ष्म जीव हमारे आसपास नहीं होते हैं तो नो, जैसे भगवान सर्वव्यापी होता है इसी तरीके से सूक्ष्म जीव भी सर्वव्यापी होते हैं। भिन्न भिन्न तरीके के सूक्ष्म जीव हमारे पास होते हैं। आप अगर बात करो बैक्टीरिया, कवक, कोई आपका जीवाणु दूसरा है, है ना, प्रोटोजोआ है, कुछ भी आपका हो जो हम अपनी नग्न आंखों से देख पाए या नहीं भी देख पाए, वो हमारे सूक्ष्म जीवों के अंदर आते हैं। अगर आप बात करो ठंडे ठंड से ठंडा इलाका, गर्म से गर्म जगह, जैसे कि कुछ ऐसी झीलें होती हैं जहां पे सौ डिग्री सेल्सियस तक तापमान रहता है, वहां पे भी बैक्टीरिया पाए जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए थर्मस एक्विटिकस, राइट। अब अगर मैं बात करती हूं तो ये सूक्ष्म जीव हमारे हर जगह मिलते हैं, जैसे मैंने कहा सर्वव्यापी। कुछ अच्छे होते हैं, कुछ बुरे होते हैं, और कुछ को हम हमारी लैब के अंदर यानी कि हम अपने कहाँ पे मीडिया के अंदर भी उगा सकते हैं। और जैसा कि मैंने कहा कि आपके सूक्ष्म जीव अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। कुछ ऐसे भी होते हैं जो हमको नुकसान करते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं, हमने भी बीमारियां पढ़ी थी जहां पे हमने बात करी साल्मोनेला टाइफी है, राइट, हमारा हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी है, ये हानिकारक आते हैं, ये डेविल्स हैं। परंतु हम दही खाते हैं, दही में भी जीवाणु होता है और वो बहुत अच्छा इंसान है, वो हमारे एंजल्स हैं, राइट। तो हमारे सूक्ष्म जीव भी हमारे शरीर के लिए, हमारे उत्पादों के लिए हानिकारक और फायदेमंद हो सकते हैं। हमको सिर्फ फायदेमंद पढ़ना है। तो अगर मैं शुरू करती हूँ यहाँ पे, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो दही की बात कर लेती हूँ जी। किसकी बात कर लेती हूँ? दही की। सबको पता होगा दूध के अंदर जब हम दूध को उबालते हैं, फिर उसके अंदर थोड़ा सा दही डालते हैं और फिर उसका भी पूरा दही बन जाता है, है ना। तो दही के अंदर हमने जो होता है एक बैक्टीरिया, उसका नाम के बारे में बात कर लेते हैं। तो हमारे पास भाई क्या होता है, दूध होता है। दूध के अंदर केसिन प्रोटीन होता है, ठीक है। पर वही केसिन प्रोटीन अगर स्कंदित हो जाए तो स्कंदित होने के बाद दही में परिवर्तित हो जाएगा वो। अब आप कहोगे मैम स्कंदित कैसे होगा? स्कंदित होगा लैक्टिक अम्ल की वजह से। अब लैक्टिक अम्ल कहां से आएगा? एक जीवाणु से आएगा, लैक्टिक बैसिलस बैक्टीरिया से या फिर लैक्टिक अम्ल बैक्टीरिया से। तो अगर मैं बात करूं लैक्टिबैसिलस तथा जिसे हम लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के नाम से भी जानते हैं, ये जीवाणु हमारे दही में मौजूद होता है और ये क्या करता है, लैक्टिक एसिड का निर्माण करता है। और लैक्टिक एसिड के उत्पन्न होने से, निर्माण होने से जो दूध के अंदर प्रोटीन होता है वो स्कंदित हो जाता है और आंशिक रूप से पच जाता है और जिसकी वजह से वो दही के अंदर परिवर्तित हो जाता है। अभी देखो इसके फायदे भी हैं, ऐसा नहीं है कि फायदे नहीं है, फायदे भी हैं, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। विटामिन बी ट्वेल्व की जो वृद्धि होती है, मात्रा होती है, दूध के अंदर कम होती है, दही के अंदर कहीं ज्यादा होती है। कारण क्योंकि वहां पे लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया है। Lactic acid bacteria vitamin B twelve की मात्रा को बढ़ा देता है ताकि ताकि हमारी जो पोषण की गुणवत्ता है वो भी बढ़ पाए। साथ में हमको ये कहा जाता है कि दही बहुत ही अच्छी होती है सेहत के लिए। वो क्यों होती है? जैसे ही दही हमारे शरीर के अंदर जाती है, ठीक है जी, तो वो क्या करती है, वहां पे वो जो लैक्टोबैसिलस जीवाणु है वो बाकी के हानिकारक जीवाणुओं से लड़ता है, उनको देखता है कि कोई बकवास तो नहीं कर रहा यहाँ पे, ताकि उनको हम भगा दें, राइट। तो हमारे पेट में भी सूक्ष्म जीव द्वारा उत्पन्न होने वाले रोगों को रोकने में लैक्टिक लाभदायक भूमिका का निर्वहन करता है। आगे देखिए, अब अगर मैं बात करूं तो आपने देखा होगा, आपने हैप्पी बर्थडे टू यू करा होगा, केक काटा होगा, हाँ जी, डोसा खाया होगा जी, इडली खाया होगा, बहुत सारी चीजें, पैटीज खाई होंगी, क्रोसों क्रोसोन खाया होगा, है ना। तो हम बहुत सारी चीजें देखते हैं, छोले भटूरे खाए होंगे बाबा, कितनी सारी चीजें होती हैं, है ना, जहाँ पे हम दही का इस्तेमाल करते हैं या फिर हम वहाँ पे इनो वीनो का इस्तेमाल करते हैं, ईस्ट का इस्तेमाल करते हैं। हमारे पास बहुत सारे माध्यम है जहाँ पे हमको खाने के अंदर एक हम बोलते हैं ना फर्मेंटेशन, किण्वन करने की आवश्यकता होती है, वो हमारी चीजें आटा वाटा फूल जाता है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो दाल चावल से बना हुआ ढीला ढाला आटा जिसका प्रयोग हम इडली या डोसा बनाने में करते हैं, यहाँ पे हम दही डालते हैं और उस दही के अंदर होता है बैक्टीरिया और वो बैक्टीरिया कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण भी करता है और हमारा आटा फूला फूला हो जाता है। ठीक ऐसे ही आटे के अंदर फूली हुई उभरी शक्ल जो आती है वो कार्बन डाइऑक्साइड की गैस की उत्पत्ति की वजह से होती है। ये चीज याद रखना, गैस कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ईस्ट भी इस्तेमाल करते हैं, कई बार हम ब्रेड बनाते हैं तो वहां पे ईस्ट इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए हम उसको बेकर ईस्ट के नाम से भी जानते हैं, साइंटिफिक नाम है सैक्रोमाइसिस सर्वाइसी, ठीक है। इसके अलावा हम कुछ अगर ड्रिंक बनाना है तो ड्रिंक बनाने के अंदर भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ड्रिंक बनाने के अंदर भी इसका हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो दक्षिण भारत के कुछ भागों में एक आपकी पेय पदार्थ आता है जिसको हम कहते हैं जी टोडी। क्या कहते हैं? टोडी। एक मिनट का समय देना। टोडी जैसे हर कहीं आपने देखो ना, बोलते ना हथ की कड्डी हुई है। हथ की कड्डी का मतलब क्या होता है?
किसी को मालूम है हाथ की निकली हुई क्या होता है? हम शराब बनाते हैं ना घर पे हाथ से निकली हुई, है ना, तो ऐसे ही दक्षिण भारत के अंदर एक मतलब ताड़ का जो वृक्ष होता है, ताड़ के वृक्ष से, बैम्बू से क्या बनाते हैं जी हम हम एक टोडी पेय बनाते हैं। ड्रिंक का नाम है, एक पेय का पदार्थ है टोडी, जैसे चाय है, कॉफी है, दूध है, ऐसे पेय का नाम है क्या है, टोडी। टोडी के अंदर हम क्या करते हैं, ज्यादातर जो ताड़ वृक्ष होता है, ताड़ वृक्ष को किण्वित करते हैं और उससे टोडी बनाते हैं। इसके अलावा हमको कोई मछली किण्वित करनी है, सोयाबीन किण्वित करना है, या फिर हमको पनीर बनाना है, चीज बनाना है, हर कहीं हम इन सूक्ष्म जीवों का इस्तेमाल करते हुए आए हैं। देखो चीयर्स चीयर्स कर रहे हैं यहाँ पे, राइट। अब यहाँ पे आगे देखो, अगर मैं बात करूं पनीर में, तो पनीर भी अलग अलग तरीके के होते हैं। तो जैसे अगर मैं बात करूं, हमारे पास अलग अलग तरीके के, जैसे आपने टॉम एंड जेरी के अंदर ये वाला चीज देखा होगा, ये वाला चीज आपने देखा होगा, पिज्जा, पिज्जा के ऊपर हम ये वाला चीज घिसते हैं, है ना, इतना अच्छा चीज पुल देता है ये, इतना अच्छा लगता है, इतना स्वाद लगता है। पनीर एक अलग चीज है, वो एक अलग चीज है, और ये वाला चीज अलग चीज है। जैसे पनीर को हम अगर गर्म कर देंगे तो वो सॉफ्ट हो जाएगा, परंतु उसके से खिंचेगा नहीं, वो तार सा नहीं खींचेगा। पर इस वाले चीज को अगर मैं हल्का सा भी गर्म कर दूं तो इतना तार से, इतना बढ़िया सा मुलायम सा इसका टेक्सचर आएगा, स्वाद इतना अच्छा सा आएगा ना, बहुत शानदार, है ना। तो टॉम एंड जेरी में भी हमने देखा होगा ये वाला, ये जो चीज होता है इसको हम कहते हैं बेटा स्विस चीज। इसको हम क्या कहते हैं, स्विस चीज कहते हैं। और इस स्विस चीज का इस्तेमाल हम किस में करेंगे, बहुत सारे खाने में करते हैं। और बनाएगा कौन इस स्विस चीज को, इसको बनाता है प्रोपिनोबैक्टीरिया शर्मनाई। कौन सा भैया, प्रोपिनोबैक्टीरियम शर्मनाई। प्रोपिनियोबैक्टीरियम शर्मनाई नामक बैक्टीरिया होता है, वो बहुत ज्यादा बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड तो हर जगह सेम है, और उसी की वजह से यहाँ पे ये छेद भी इसके अंदर देखने को हमको मिलते हैं। ठीक इसी तरीके से आपके पास एक और पनीर का नाम आता है जिसको हम कहते हैं रोकफोर्ट चीज। रोकफोर्ट चीज को हम ब्लू चीज के नाम से भी जानते हैं, इसको हम ब्लू चीज के नाम से भी जानते हैं। ब्लू चीज का मतलब क्या है यहाँ पे, देखो यहाँ पे ना ये जो कवक है इसका नाम नहीं लिखा हुआ, नाम मैं बता देती हूँ, पेनिसिलियम रोकीफोर्टी। पेनिसिलियम रोकीफोर्टी नामक फंगस का इस्तेमाल करते हैं रोकफोर्ट चीज बनाने के लिए, ठीक है। और इसकी वजह से ये जो चीज है इसके अंदर हल्का सा नीला नीला सा रंग आ जाता है, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हो नीला नीला सा रंग आ गया यहाँ पे, और इसीलिए हम इसको ब्लू चीज कहते हैं। और हालांकि खाने में कतई बेस्वाद होता है, हम इंडियंस तो खा भी नहीं पाते इसको इतना अच्छे से, कड़वा कड़वा सा स्वाद देता है, है ना। हमको तो मीठी चीजें और नमकीन चीजें पसंद है, पर ये बहुत कड़वी कड़वी सी होती है, ठीक है। और बनाने वाला कौन है, रॉकी फोर्टी, पेनिसिलियम रॉकी फोर्टी, याद रखना इस चीज को। अब देखो यहाँ पे चीज तो ये भी था, चीज तो ये भी था, पर हमने दोनों के अंदर, एक के अंदर कवक इस्तेमाल करा तो एक के अंदर हमने बैक्टीरिया इस्तेमाल करा। कारण क्या है? कारण ये है कि भैया देखो हमको चीज जो है, पनीर जो है, उसका स्वाद, उसकी टेक्सचर, ऊपर की संरचना, एक तो बड़ा सॉफ्ट सा तो एक थोड़ा हार्ड सा, है ना। तो इस तरीके से उसका टेक्सचर कैसा होगा, उसके अंदर से खुशबू कैसे आएगी, महक कैसी आएगी, इन सब चीजों के लिए, इसी के अंतर के लिए हम अलग अलग सूक्ष्म जीवों का इस्तेमाल करते हैं।
फिर आता है औद्योगिक प्रयोग। औद्योगिक प्रयोग बहुत ही आसान है, जैसे कि अगर मैं बात करूं बहुत सारे मादक पदार्थ हम बनाते हैं, दारू शारू है ना, happy birthday to you, drink shrink me too, है ना, वो वाला जो चीज होता है वो आपका औद्योगिक उत्पादों में आता है। अगर मैं औद्योगिक उत्पादों की बात करूं तो कई बार हम बीमार भी पड़ जाते हैं, ठीक है, तो फिर हमको दवाइयां भी देनी पड़ती है, तो वो भी औद्योगिक के अंदर ही आती है। तो व्यावसायिक पैमाने पे ये बहुत बड़े मात्रा में इसका इस्तेमाल किया जाता है और बहुत ज्यादा मात्रा में पेय पदार्थों का या फिर आपके रसायनों का निर्माण किया जाता है। पहले आते हैं किण्वित पेय। किण्वित पेय यानी कि जिसको हम फर्मेंट करते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, आपने अंगूर काटे बहुत सारे, है ना, अंगूर काटे, आपने उसके अंदर क्या डाल दिया, आपने जो उसके अंदर ईस्ट डाल दी, ईस्ट डाल दिया आपने उसके अंदर, ठीक है, और आपने उसके बाद उसको ढक दिया और आप उसको बहुत सा टाइम के बाद देख रहे हो, तो वैसे तो हमको बहुत गंदी सी बदबू आएगी, है ना, पर वो किण्वित हो जाता है। आपको पता है ना किण्वन में क्या होता है, अवायवीय श्वसन होता है, वहां पे अवायवीय पाचन होता है, जिसकी वजह से इथेनॉल का निर्माण हो जाता है, ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित कर दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको ब्रेवर ईस्ट के नाम से भी जानते हैं, जो आपकी ईस्ट होती है सैक्रोमाइसिस सर्वाइसी, इसको हम यहाँ पे ब्रेवर ईस्ट के नाम से भी जानते हैं। अगर हम ब्रेड बना रहे हैं तो बेकर ईस्ट, अगर दारू बना रहे हैं तो ब्रेवर ईस्ट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे इथेनॉल का निर्माण होता है, ये मैंने आपको बता ही दिया। अब देखो यहाँ पे किण्वित पेय की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखो ये चल रहे हैं ना पेग शेग, मुझे नहीं पता किस किस को दिख रहे हैं, अलग अलग तरीके के हम बनाते हैं, कैसा पदार्थ हम इस्तेमाल कर रहे हैं। देखो किण्वन करने के लिए हम अनाज का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है जी, हम किसी फ्रूट फल का, किसी सब्जी का इस्तेमाल करते हैं, तो हम किस तरीके का इस्तेमाल कर रहे हैं, किस तरीके का कच्चा पदार्थ इस्तेमाल कर रहे हैं, इस आधार पे भी हमारे किण्वित पेय जो है अलग अलग कैटेगरीज में, भागों में विभाजित किए गए हैं, ठीक है जी। जैसे कि अगर मैं बात करूं, क्या बोलते हैं उसको, वाइन, वाइन हो गई, वाइन को हम किससे बनाते हैं, फ्रूट से बनाते हैं, ग्रेप से बनाते हैं। वहीं पे बियर हम बना रहे हैं, बियर अलग अलग तरीके से बनाते हैं, बियर, रम, विस्की, इसको हम किससे बनाते हैं, इसको हम अनाज से बनाते हैं, माल्ट से बनाते हैं, मक्के से, गेहूं से, इन सब चीजों से बनाते हैं, ठीक है जी। आगे आते हैं प्रतिजैविक एंटीबायोटिक। आगे क्या आते हैं, प्रतिजैविक। चलिए चलिए अब देखो प्रतिजैविक क्या होता है, नाम से पता चल रहा है, प्रति और जैविक, यानी किसी चीज के विरुद्ध है। प्रति मतलब किसी चीज के विरुद्ध होना, किसके विरुद्ध है? जीवन के विरुद्ध है, प्रतिजैविक जीवन के विरुद्ध है, ठीक है। अब देखो आपने देखा होगा कि हम बहुत सारी हमको बैक्टीरियल, स्पेशली जब जीवाणु वाले हमको कोई रोग हो जाता है तो हम जैसे कि अगर मैं बात करूं हमको टाइफाइड हो गया तो डॉक्टर हमको क्या देता है, बैक्टीरिया हमको जी कुछ एंटीबायोटिक देता है। न्यूमोनिया हो गया तो भी हमको एंटीबायोटिक देता है। मतलब कुछ ऐसे जीवाणु की वजह से, बैक्टीरिया की वजह से अगर कोई रोग हो जाता है तो डॉक्टर हमको प्रतिजैविक देता है। प्रतिजैविक क्या होता है? प्रतिजैविक एक ऐसा रसायन होता है जो होता तो उत्पत्ति किसी सूक्ष्म जीव से ही है, कोई सूक्ष्म जीव ही होता है उसको बनाने वाला। उस रसायन को हम निकालते हैं और किसी दूसरे रसायन, किसी दूसरे सूक्ष्म जीव को मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, देखो यहाँ पे लिखा है कि I am not the one for flu, कि मैं फ्लू के लिए नहीं हूं, but hope you will get well soon, कि आप ठीक हो जाओगे, इतना मैं मदद कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए चलिए अब देखो यहाँ पे ऐसा होता है कि भैया ये देखो हमारा एंटीबायोटिक है, ये बूम करके अपना ताकत छोड़ रहा है और ये इसको मार दे रहा है, है ना। एंटीबायोटिक सुपर एंटीबायोटिक है हमारी, और जो इसको क्या कर देता है, मार देता है। फिर कोई दूसरा सुपर बग आता है उसको भी वो मार देता है, है ना। कहने की बात है कि एंटीबायोटिक जो है एक ऐसे रसायन होते हैं, प्रतिजैविक कुछ ऐसे रासायनिक पदार्थ है जिसका निर्माण करते तो हम सूक्ष्म जीवों से ही हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं करते, करते तो हम सूक्ष्म जीवों से ही उनका निर्माण करते हैं, और अन्य जो रोग उत्पत्ति करते हैं, रोग उत्पत्ति करने वालों को भगाने के लिए या फिर उनको मारने के लिए, उनकी वृद्धि को मंद करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहली जो एंटीबायोटिक थी वो थी पेनिसिलिन, और इसकी खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, ठीक है। और ये जो पेनिसिलिन थी ये कहाँ से बनी थी? पेनिसिलिन को हमने निकाला था एक आपका पेनिसिलियम नोटेटम नामक मोल्ड से। मोल्ड मतलब कि एक कवक से हमने इसको प्राप्त किया था जी, एक कवक से हमने इसको प्राप्त किया था, ठीक है। अब बारी आती है रसायन, एंजाइम और अन्य जैव सक्रिय अणु की बात करते हैं। देखो हमारे पास ना ये रसायन बनाना है, एंजाइम बनाना है, बहुत जैव सक्रिय अणु है। ये जैव सक्रिय अणु ज्यादातर हॉस्पिटल्स के अंदर, हमारी दवाइयों के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। पर रसायन और एंजाइम, ये चीजें एंजाइम उद्योग में ज्यादा जाता है, बट उसको हमने उसमें इंक्लूड करा नहीं है, ठीक है। रसायन हम घरों में बहुत इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप अपने घर के अंदर अचार डालते हो, तो अचार डालते हो तो वहां पे आप सिट्रिक एसिड डालते हो अचार के अंदर, कारण ताकि वो जल्दी से गल गल जाए, है ना। और दूसरा आप बेंजोइक एसिड डालते हो, बेंजोइक एसिड ताकि कोई उसके अंदर फंगस फंगस ना लगे, तो आप घरों में इस्तेमाल करते हो। विनेगर, सब खाना बनाते हैं तो नूडल्स बनाते हैं तो विनेगर डालते हैं, है ना, करते हैं ना इस्तेमाल, सिट्रिक एसिड हम उसको कहते हैं। तो हमारे पास इसका लगातार इस्तेमाल होता ही होता है।
होता है ना, करते आए हम एसिटिक एसिड, विनेगर करते आए इसका इस्तेमाल घरों में। तो हमारे पास ये कहाँ से आता है, ये रसायन कहाँ से निकाले? कोई कार्बनिक अम्ल है, कार्बनिक अम्ल है, अल्कोहल है, एंजाइम है, इसको हम निकालते कहाँ से हैं? इनको भी हम कुछ सूक्ष्म जीवों से ही प्राप्त करते हैं। या इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे, याद रखना ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं जो मैंने कर रखे हैं, चारों इंपॉर्टेंट है। सिट्रिक अम्ल को अगर निकालना है तो हम एस्परगिलस नामक, एस्परगिलस नाइगर नामक एक कवक से प्राप्त करेंगे। एसिटिक अम्ल अगर हमको चाहिए तो एसिटोबैक्टर एसेटाई नामक जीवाणु से हम प्राप्त करेंगे। ब्यूट्रिक अम्ल अगर हमको चाहिए क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम से हम प्राप्त करेंगे। लैक्टिक अम्ल हमको कहाँ से मिलेगा? लैक्टोबैसिलस से मिलेगा। ठीक, ये याद रखना, ये चारों पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, रिपीट होता है ये क्वेश्चन, ये बार बार मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, ये सबसे ज्यादा रिपीट होता है ये वाला क्वेश्चन, तो इसको याद रखना आप सभी। ठीक है, चलिए ये याद रखना भाई, इंपॉर्टेंट है। आगे देखो, इथेनॉल का हम इस्तेमाल करते हैं तो हमको पता है ये इथेनॉल हम ईस्ट का इस्तेमाल करेंगे, सैक्रोमाइसिस सर्वाइसी इसका इस्तेमाल करेंगे। लाइपेज का इस्तेमाल करते हैं अपमार्जक में, जैसे आपने देखा होगा कि जो डिटर्जेंट होता है, है ना, जब हमको देखता है कि कोई ग्रीस लग गया है, तेल लग गया है, घी लग गया है, या कोई मॉइस्चराइजर हम लगा रहे थे, मेकअप हमने लगाया और हमारी टी शर्ट के कॉलर्स पे लग गया, तो उसको हम डिटर्जेंट में डुबा देते हैं, फिर ऐसे घिसते हैं, वो सारा साफ हो जाता है। तो आप सोचो जो वो ऑयली प्रोडक्ट था, उस ऑयली प्रोडक्ट के अंदर, वो तेलीय पदार्थ के अंदर क्या था, वो तेलीय पदार्थ क्या है, लिपिड से बना हुआ है। लिपिड को तोड़ने के लिए, हटाने के लिए लाइपेज एंजाइम चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हमारा जो अपमार्जक होता है, डिटर्जेंट होता है, साबुन होती है, उसके अंदर लाइपेज डाल देते हैं ताकि वो जितने भी कपड़ों पे तेल व धब्बे के निशान होते हैं वो हट जाते हैं। ठीक है, दूसरा हमने देखा होगा कि जो गली के कोने पे जो भैया खड़े रहते हैं ना, वो जूस पिलाते हैं, उसके अंदर आप देखते हो फाइबर्स थोड़े थोड़े रेसे ना तैर रहे होते हैं छोटे छोटे, पर वहीं पे हम दुकान से फ्रूटी, माजा या रियल जूस ले आते हैं तो वहां पे वो बिल्कुल साफ सुथरा क्लियर, बिल्कुल आर पार दिख जाए ऐसे वाला हमको दिखता है। वो रेशे कहाँ गायब हो गए उस रस के, वो हम हटा देते हैं दो दो एंजाइमों से, जिसका नाम है पैक्टिनेज और प्रोटीएज। पैक्टिनेज और प्रोटीएज की मदद से जो आपका जूस आता है, जो आपका रस आता है फलों का, उसको हम साफ करने का कार्य करते हैं। ठीक है, पैक्टिनेज और प्रोटीएज फलों के रस को साफ करने के लिए, और लाइपेज आपका किस लिए, अपमार्जक में। ये हमारे दो एंजाइम थे जो हमारे बहुत बार पूछे जाते हैं। आगे देखो, ये आपके अणु हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बता देती हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है जी, देखो इसको, स्ट्रेप्टोकाइनेज, स्ट्रेप्टोकाइनेज और स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकाइनेज स्ट्रेप्टोकोकस एक जीवाणु का नाम है जिससे हम एक उत्पत्ति कराते हैं एक पदार्थ की, जिसको हम क्या कहते हैं, स्ट्रेप्टोकाइनेज। याद रखो ये अलग चीज है, ठीक है, अलग चीज है। किसी को अगर ये सेम लग रही है तो आपको बता दूं कि अलग है। स्ट्रेप्टोकाइनेज एक अणु है, ये एक अणु है, जैविक अणु। ये अणु स्ट्रेप्टोकोकस नामक जीवाणु से हम उत्पत्ति करते हैं। इसका इस्तेमाल क्या है? इस्तेमाल है कि इस एंजाइम को, इस अणु को, इस एंजाइम को हम इस्तेमाल करते हैं जो हमारा खून का थक्का होता है। जैसे आपने कुछ रोग देखे होंगे, मायोकार्डियल इन्फेक्शन, जहाँ पे खून का थक्का हमारे दिल तक पहुंच जाता है और उस थक्के की वजह से हमको हृदयघात हो जाता है। तो उस क्लोट को, उस थक्के को हम अगर पहले ही खत्म कर दें तो कैसे खत्म करेंगे जी? हम स्ट्रेप्टोकाइनेज की मदद से खत्म करेंगे। यानी कि आपके थक्का सफोटन में, थक्के को हटाने में किसका इस्तेमाल करते हैं? स्ट्रेप्टोकाइनेज का इस्तेमाल हम करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका एक दूसरा जैव सक्रिय अणु आता है जिसको हमने कहा साइक्लोस्पोरिन ए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या है? इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साइक्लोस्पोरिन ए ये हमारा एक प्रतिरक्षा निरोधक है। प्रतिरक्षा निरोधक का मतलब समझा देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपने क्या करा, एक इंसान का किडनी खराब था तो उसने दूसरे इंसान से किडनी लिया। हमारे शरीर को पहचान होती है कि ये अंग मेरा है और ये अंग कहीं और का है, तो हमारा जो शरीर है वो एंटीबॉडी बनाना शुरू कर देगा हमारे उस अंग के विरुद्ध, क्योंकि उसको पता है कि ये जो है मेरे शरीर का हिस्सा नहीं है। अब हम क्या करते हैं, अब हम उसको देंगे साइक्लोस्पोरिन ए। क्या देंगे? साइक्लोस्पोरिन ए देंगे। और साइक्लोस्पोरिन ए जब हम देंगे तो हमारा शरीर ये पहचान नहीं कर पाएगा कि ये हमारा है या दूसरे का है, और तब तक वो पहचान करने के सक्षम होगा तब तक वो भूल चुका होगा इस बात को, ठीक है। वो हमारा ही अंग हो जाएगा, उसके लिए कोई एंटीबायोटिक नहीं बनेगी, ठीक, कोई एंटीबॉडी नहीं बनेगी। यही हमारा प्रतिरक्षा निरोधक, यानी कि हमारे शरीर से उसकी रक्षा नहीं करना, कराने देनी है। ज्यादातर ये आपका कहाँ इस्तेमाल होता है? ज्यादातर इसका हम जब प्रतिरोपण होता है किसी भी अंग का उस समय पे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। साइक्लोस्पोरिन ए हम निकालेंगे कहाँ? इसको हम उत्पादित करते हैं ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम नाम की कवक से। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम नाम की कवक से इसका हम उत्पादित करते हैं, इसको हम प्राप्त करते हैं, ठीक है। इसके अलावा मोनस्कस परपुएसस नाम की भी ईस्ट आती है, मोनस्कस परपुएसस नाम की ईस्ट आती है, जहां से हम स्टैटिन निकालते हैं। स्टैटिन निकालेंगे और स्टैटिन का इस्तेमाल करते हैं कोलेस्ट्रॉल के लेवल को, उसके स्तर को कम करने में। कोलेस्ट्रॉल के स्तर को हम कम करने के लिए इसका हम इस्तेमाल करते हैं।
ठीक है जी। चलिए, वाहित मल के उपचार में सूक्ष्म जीव हमारे कैसे आते हैं? देखो हमको पता है कि हमारे पास कितना गंद, शहरों में तो होता है बहुत ज्यादा, गांव में इतना नहीं होता, बट हाँ शहरों में बहुत ज्यादा होता है। जैसे कि गांव के अंदर तो क्या करते हैं, गंदगी का पानी है तालाबों के अंदर छोड़ दिया, तालाबों से खेतों में चला गया, इस्तेमाल हो जाता है ज्यादातर, इतना गंदगी नहीं वहां से होती है। पर शहरों के अंदर तो कहीं जगह ही नहीं है कि उस पानी को इस्तेमाल कर लिया जाए, उस गंदगी को इस्तेमाल कर लिया जाए, है ना। तो वहां पे वो क्या करते हैं, वो जो उनका वाहित मल निकलता है, उनके घरों से जो वेस्ट निकलता है, जो वहां से आपकी क्या निकलती है, बहुत बड़े मात्रा में उनका मल मूत्र जो निकलता है, व्यर्थ जल जो निकलता है, उसको हम कहते हैं सीवेज। उस सीवेज के अंदर बहुत सारा कार्बनिक पदार्थ होता है। अब आपको मैम कैसे, सीधी सी बात है, मैंने घर के अंदर किचन के अंदर कुछ सफाई करी, किचन के अंदर से चाय पत्ती ली, चाय पत्ती को मैंने कूड़े में फेंका, तो वो क्या है, वो आपका भैया कार्बनिक पदार्थ है। तो कार्बनिक पदार्थ तो होता ही होता है उस वाहित जल में। दूसरा, उसके अंदर कुछ बैक्टीरियाज होते हैं, कुछ रोगजनक भी होते हैं। देखा ना कभी बहुत गंदी बदबू करती है सीवेज वगैरह, क्यों? क्योंकि वहां पे कुछ सूक्ष्म जीव हैं जो कि वहां पे गंदी सी गैस बना देते हैं, जिसकी वजह से हमको बदबू आती है। ठीक है, अब देखो ये गंदगी तो हम ऐसे कैसे किसी नाली झरने में नहीं डालेंगे, पहले हम पानी को साफ करेंगे उसके बाद डालेंगे। अब जब हम साफ करने की बात करते हैं तो पानी को साफ करने के लिए हमको दो चरण करने पड़ते हैं। पहला चरण है प्राथमिक उपचार, दूसरा है द्वितीयक उपचार। पहला क्या है? प्राथमिक उपचार, दूसरा है द्वितीयक उपचार। प्राथमिक उपचार जो है वो क्यों है? प्राथमिक उपचार में क्या होता है, देखो पानी के अंदर अगर कोई चीज गंदगी तैर रही है, तैर रही है तो उसको हटा दो। दूसरा, उसमें कंकड़ है, उस कंकड़ को नीचे बैठा दो अवसादन की प्रक्रिया से। तैरते हुए कूड़े को निकालना यानी छानने वाला क्रम, और दूसरा अवसादन से कंकड़ को हटाना, ये दो कार्य प्राथमिक उपचार में होते हैं, जहां पे हम छोटे छोटे कणों को निस्संदन यानी फिल्ट्रेशन से करेंगे, हटाएंगे, दूसरा अवसादन से हटाएंगे। ठीक है, कूड़े करकट जो उसके अंदर तैरता रहता है उसको हटाएंगे, बाद में उसका जो ग्रिट होता है, छोटे जो गटिकाणु होती है उसको अवसादन से हटा देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आपका जो बच गया, अब जो वेस्ट बच गया, अब क्या करेंगे, देखो यहाँ से हमने छाना, अवसादन किया और आगे भेज दिया। अब आता है द्वितीयक चरण। द्वितीयक चरण में उस पानी के अंदर तैरती हुई चीज हट गई है, कंकड़ वंकड़ हट गए हैं, अब वहां पे सिर्फ और सिर्फ एक चीज रह, चीज रह गई है, वो है कार्बनिक पदार्थ। उस कार्बनिक पदार्थ को हटाने का कार्य द्वितीयक उपचार में किया जाता है। कार्बनिक पदार्थ को अगर हमको हटाना है तो इसके लिए हमको कुछ जीवाणुओं का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि हमको ये मालूम है कि हमारे पास कुछ ऐसे जीवाणु होते हैं जो कि कार्बनिक पदार्थ को खा जाते हैं। तो हमको जो वो कार्बनिक पदार्थ को खा जाते हैं उन जीवाणुओं का, उन सूक्ष्म जीवों का इस्तेमाल करना है। तो यही चीज यहाँ पे होती है कि द्वितीयक उपचार में, या फिर आप उसको जीव विज्ञानीय उपचार भी कह सकते हो, यहाँ पे प्राथमिक प्राथमिक बहिष्राव को बड़े वायवीय टैंकों में गुजारा जाता है। यह लगातार यांत्रिक रूप से हिलाया जाता है, इसमें वायु की जाती है। हाँ, ये खास बात है, कार्बनिक पदार्थ को जो खाते हैं सूक्ष्मजीव उनको हम ऑक्सीजन देते हैं। क्यों? क्योंकि वो वायवीय कार्य करते हैं, अवायवीय पाचन नहीं करते हैं। इसके लाभदायक वायवीय सूक्ष्मजीव में प्रबल सशक्त वृद्धि उर्णक की हो जाएगी, कव कवकीय तंतुओं से जुड़े हुए जीवाणुओं की जाली जैसी संरचना के झुंड में लग जाती है। उर्णक बड़ा अच्छा शब्द। उर्णक क्या है? ये एक जीवाणु है जो कि संलिप्त हो गया है किससे? कवकीय तंतुओं से। ठीक है, कवकीय तंतु से ये हो गया है जी यहाँ पे संलियत। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो उर्णक है ये उर्णक बहुत सारा हो जाएगा और ये उर्णक सारा का सारा कार्बनिक पदार्थ खा जाएगा, और जब जितना कार्बनिक पदार्थ होगा उतना ही ज्यादा ये ऑक्सीजन इस्तेमाल करेगा। तो यहाँ पे एक टर्म आती है that is called BOD. BOD एक चीज आती है कि बीओडी क्या होता है, इसको हम कहते हैं बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, यानी जितनी मेरे को कार्बनिक पदार्थ को खपत करानी है, जितना कार्बनिक पदार्थ हटाना है उतनी ही ऑक्सीजन मैं दूंगी। ठीक है, तो सीधी सी बात है, अगर मैं कहूँ बहुत ज्यादा बीओडी है मतलब ऑक्सीजन बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुई है, मतलब बहुत ज्यादा वहां पे कार्बनिक पदार्थ था, बहुत ज्यादा दूषित पानी था। मैंने कहा कम बीओडी यानी कि पानी का जो स्तर है प्रदूषण का वो थोड़ा कम है। ठीक है जी, ये आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल चलता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अब जो व्यर्थ आ गया पानी, अब पानी को और क्या करेंगे, पानी को और क्या करेंगे, आगे भी तो कुछ करते हैं ना। हालांकि देख लेना, ये वहां हट जाती हूँ यहाँ पे फॉर मोमेंट, है ना। ये अब ये देखो, ये तो हो गया, छन गया, बैठ, अवसादन भी हो गया, छन गया जी, अवसादन भी हो गया। अब यहाँ पे देखो उर्णक भी बन गए, उर्णक भी बन गए, उर्णकों ने सारा कार्बनिक पदार्थ भी कर लिया। अब इन उर्णकों को हटाना है, पानी का कार्बनिक पदार्थ तो हट गया, अब उर्णकों को हटाना है। उर्णकों को हटाने के लिए हम फिर से किसी दूसरे सूक्ष्मजीव का इस्तेमाल करेंगे जो उन उर्णकों को खा जाएंगे और वो अवायवीय होंगे। अब की बार हमको ऑक्सीजन नहीं देनी। तो ये जाते हैं आगे एक दूसरे टैंक में, और इस टैंक के अंदर अवायवीय सूक्ष्मजीव होते हैं जो कि उन उर्णकों को खा जाते हैं। थोड़ा सा उर्णक हम वापस से यहाँ पे डालते हैं इस पहले वाले टैंक में। कारण क्या है कि जैसे दही डाला जाता है ना दूध में, ऐसे उस उर्णकों को हम यहाँ पे वृद्धि कराएंगे तो वो थोड़ा थोड़ा डाला जाता है, पर ज्यादातर उर्णकों को हटा दिया जाता है और बाद में जिसके अंदर भी हमको डालना होता है डाल देते हैं। अब जहां पे उर्णकों को खाया जाता है वहां पे कुछ गैसेस बनती हैं, जैसे methane, hydrogen sulphide, carbon dioxide, इनको हम बायोगैस के नाम से भी जानते हैं। तो ये था हमारा द्वितीयक उपचार। फिर आगे हमारा आता है बायोगैस में उत्पादन सूक्ष्मजीव। ठीक है जी, बायोगैस में कैसे इस्तेमाल होता है इसका, जरा इसको देखिए। बायोगैस के में एक प्रकार की ऐसी गैसें हैं जहां पे बहुत सारी गैसेस हैं, है ना, एक गैस नहीं, एक मिक्सचर है एक तरीके का। क्या है, एक तरीके का मिक्सचर है। जैसे कि अगर मैं बात करूं क्या, जैसे कि अगर मैं बात करूं hydrogen, carbon dioxide, hydrogen sulphide, methane, सबसे ज्यादा मीथेन, मीथेन मैं कहूँ 90% से 90 90% से ज्यादा गैस होती है मीथेन। इसीलिए हम बोलते हैं बायोगैस, नेचुरल गैस, मीथेन को ही बोला जाता है ज्यादातर, क्योंकि उसकी मात्रा ज्यादा है।
तो यहाँ पे ये बनती कैसे है? ये बनती है कुछ बैक्टीरिया की वजह से। कुछ जीवाणु होते हैं, वो जीवाणु इसका निर्माण करते हैं। वो जीवाणु क्या करते हैं जी, इसका निर्माण करते हैं। वो जीवाणु क्या करेंगे, देखो हमारी जो गाय भैंस है उसके र्यूमिन में, उसके पेट में, उसके अंदर क्या होती है, उसके अंदर हमारे कुछ बैक्टीरिया पाए जाते हैं, उसके र्यूमिन में कुछ जीवाणु पाए जाते हैं। अब भैंस जो है खाना खाएगी, पेड़ पौधे खाएगी, ठीक है, पेड़ पौधे खाएगी तो उसके अंदर पेड़ पौधों की जो कवक होती है, भित्ति होती है, सॉरी, है ना, जो उसकी कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज की बनी होती है। उस सेलुलोज को वो पाचित करेंगे। जब वो उस सेलुलोज को पाचित करेंगे तो वहां पे आपका बायोगैस का निर्माण होगा। ठीक है जी, ये आपको पता है। अब वो जो बैक्टीरिया होते हैं उनको हम मिथेनो बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं, भैंस के गोबर में भी मिलते हैं ये, हमको मालूम है ये चीज अच्छे से। ठीक है, ये आपका एक बायोगैस संयंत्र है, बायोगैस संयंत्र है ये आपका एक, जहां पे ये आपका टैंक है, स्टोरेज टैंक है। ये देखो, ये एक बड़ा ही सात से दस फीट का एक आपका होता है, गड्ढा सा होता है, इसके अंदर बहुत सारा स्लरी डाला जाता है। देखो यहाँ से एक आपका इनलेट है, डालने का है। हमने क्या किया, एक गोबर लिया, उसके अंदर पानी मिलाया या फिर जो भी सब्जी उब्जी के छिलके विलके थे वो भी हमने डाले और हमने यहाँ पे डाल दिए, वो सारे वाहित होके यहाँ पे आ गए। जब ये काफी सारा भर जाएगा, काफी सारा गोबर इसके अंदर से इकट्ठा हो जाएगा, स्लरी इकट्ठी हो जाएगी, तो यहाँ पे बहुत सारी गैस का निर्माण होगा। गैस हल्की होती है, ऊपर जाएगी, तो हमने यहाँ पे डोम बना रखा है। इस डोम के अंदर गैस इकट्ठी हो जाएगी और इसका इस्तेमाल हम यहाँ से निकाल के कर लेंगे। अब देखो यहाँ पे हम गोबर कितना डाल सकते हैं, बार बार डालेंगे तो निकालना भी तो पड़ेगा ना। तो जब एक लेवल पे भर जाता है ना, इधर से डालते हैं और इधर से ये निकल जाता है। जब इसका लेवल भर जाएगा तो ये ऊपर निकल आता है और ऊपर का हम हटाते जाते हैं, डालते जाते हैं, हटाते जाते हैं, डालते जाते हैं, हटाते जाते हैं, ऐसे करते जाते हैं। और ये जो हम यहाँ से निकालते हैं उसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं किसमें, खाद के रूप में खेतों में डाल सकते हैं, खाद के रूप में हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर है। दूसरा देखो, जैव नियंत्रण के कारक में, जैव नियंत्रण कैसे, जैव नियंत्रण को समझो एक बार आप। देखो हम जब खेतों में काम करते हैं ना, तो वहां पे बहुत सारे ऐसे कीड़े होते हैं, ऐसे रोगजनक होते हैं जो कि बहुत ही नुकसानदायक होते हैं, जो कि बहुत ही क्या होते हैं, नुकसानदायक होते हैं। उससे बहुत बहुत ज्यादा नुकसान होता है बेटा, है ना, वो हमारी फसलों को खा जाते हैं। देखो आपको पता होना चाहिए यहाँ पे सीधा सा कंसेप्ट कौन सा चल रहा है, सीधा सा कंसेप्ट एक ही चल रहा है। यहाँ पे हमारे पास कीट होते हैं, कुछ कीट शाकाहारी होते हैं, शाकाहारी कीट होते हैं। शाकाहारी कीट पौधे के ऊपर, पादप के ऊपर जिंदा रहते हैं। किसके ऊपर? पादप के ऊपर जिंदा रहते हैं। कुछ कीट मांसाहारी होते हैं, मांसाहारी जो कीट होते हैं वो किसके ऊपर जिंदा रहेंगे? वो इन शाकाहारी कीटों के ऊपर जिंदा रहते हैं। मांसाहारी कीट से हमारे पौधों को कोई नुकसान नहीं होता, है ना। तो जैसे कि आप देखो मच्छर, मच्छर आपके में मच्छर तो खून चूसता, चूसता है। नर मच्छर बेटा, नर मच्छर पादप के ऊपर रहता है, है ना। नर मच्छर किसके ऊपर रहेगा? पादप के ऊपर रहेगा, पादप को, पेड़ को नुकसान करेगा, ठीक है। अब हमारे पास दूसरा आता है ड्रैगन फ्लाई। आपने दूसरा बीटल देखा होगा जिसके ऊपर थोड़े लाल रंग का होता है, काला काला धब्बा होता है, धारियां होती है उसके ऊपर, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं उसकी, तो आपका ये जो शाकाहारी कीट होता है जिसके ऊपर धब्बे वब्बे होते हैं, वो इस शाकाहारी को खा जाएगा, है ना। हमारा मान लो मच्छर है, ये आपका मच्छर हो गया, है ना, ये मच्छर हमारे पौधे को नुकसान दे रहा है। यहाँ पे हमारे पास वो बीटल है, उस बीटल ने क्या करा, वो बीटल इस मच्छर को खा गया, हमारा पौधा बच गया ना। बाकी हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं कई बार कि हम ना बहुत सारा रसायन डाल देते हैं। रसायन डालते हैं तो शाकाहारी कीट तो मरता ही मरता है, साथ में मांसाहारी कीट भी बन जाता है। ये मांसाहारी कीट जो है ये आपका दोस्त होता है, किसान का दोस्त होता है, ठीक है। कि जब शाकाहारी कीट हमारे बढ़ जाएं तो रसायन डालने की बजाय हम मांसाहारी कीटों को छोड़ दें, वो सारे शाकाहारी कीटों को खा जाएंगे, है ना। अगर आपके खेतों में बहुत हिरण हो रही है तो शेर को छोड़ दो, वो खा जाएगा हिरणों को। ऐसे ही शाकाहारी कीट बढ़ जाए तो मांसाहारी कीटों को छोड़ खा दो। मांसाहारी कीट कभी खाएंगे नहीं, शाक सब्जी को हमारे पेड़ पौधे सुरक्षित है, खाएंगे तो कीटों को ही खाएंगे जो नुकसान पहुंचा रहा है उसको, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात करते हैं कई बार कि ऑर्गेनिक फार्मिंग हमको करनी चाहिए, क्योंकि रसायनों से क्या होता है, रसायनों से हमारा डीएनए भी परिवर्तित हो जाता है। हमने इसके बारे में सुना है कि भाई डीएनए परिवर्तित हो जाता है, हमको खुद इतनी बीमारियां होती हैं, जैव आवर्धन होता है, जो रसायन हम फसलों में डालते हैं वही हमारे शरीर में जाता है, तो दिमाग भी कम कम काम करता है, वृद्धि नहीं होती है। तो हमको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा हम ऑर्गेनिक फार्मिंग करें, ठीक है। ये जो शाकाहारी कीट है, इन शाकाहारी कीटों को अगर भगाना है तो रसायन का नहीं, मांसाहारी कीटों का इस्तेमाल करो। इसी को हम कहते हैं क्या, इसी को हम बोल देते हैं जैव नियंत्रण, ठीक है। कि जैव नियंत्रण अगर करना है, जीवन का नियंत्रण करना, तो दूसरे जीवन से करो, रसायन से नहीं, ठीक है। अब एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे पास आते हैं, है ना। जैसे कि आपका ये वाला, ये मच्छरों को खाने के लिए बड़ा काम आता है, है ना। जैसे कि आपका खेतों में परभक्षी पीड़क होते हैं, है ना, जिसका जीवन चक्र आहार ग्रहण करने में विधि में वास्तव के रूप में पसंद किया जाता है। एग्जाम्पल आप कर लो भृंग यानी बीटल, जिनके ऊपर लाल व काली धारी होती है, ये वाला, इसी की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। ये उधर भी लगा हुआ है ऊपर, ठीक है। और इसके अलावा आपकी व्याध पतंग, व्याध पतंग आपने देखी होगी ना, ड्रैगन फ्लाई ऐसी सी होती है, इस तरीके से, ऐसे ये ड्रैगन फ्लाई होती है ऐसे, है ना, ऐसे वाली देखी होगी सबने, कई बार हमको देखने को मिलती है। तो ये वाले जो भृंग बीटल हैं और जो आपकी व्याध पतंग है, ड्रैगन फ्लाई है, ये हमारे जो एफिड होते हैं, जो मच्छर होते हैं, इनको खा जाती हैं और हमारे लिए फायदा ही करती है, क्योंकि एफिड और मच्छर हमारे पौधों को नुकसान पहुंचाती हैं और इनको खा जाएंगी ये दोनों, फायदा ही हमको। तो दूसरा बैसिलस थुरेंजिनस का इस्तेमाल हमने पढ़ेंगे, आगे वाले चैप्टर में भी पढ़ेंगे। जो बैसिलस थुरेंजिनस होता है वो हमको एक जीवाणु से प्राप्त होता है, जिसको हम कहते हैं कि भाई मतलब बैक्टीरिया ही का नाम है बैसिलस थुरेंजिनस। बैसिलस थुरेंजिनस नाम का एक बैक्टीरिया होता है जिससे हम क्राई प्रोटीन निकालते हैं, क्राई जीन निकालते हैं और उस जीन को पौधे के अंदर डाल देते हैं। अब जो भी उसको पौधे को खाएगा वो मर जाएगा। कीटों की बात कर रही हूँ, आदमियों पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। ट्राइकोडर्मा नाम की प्रजाति है। ट्राइकोडर्मा एक आपकी कवक है। जैसे ही ये कवक पौधे में आती है तो उस पौधे के अंदर प्रतिरोध आ जाता है, वो बाकी रोगों से लड़ पाएगा, यानी जहां पे भी ट्राइकोडर्मा प्रजाति आ जाएगी वहां पे कोई दूसरा रोगजनक नहीं आ पाएगा। ये भी फायदा ही करती है। जैसे हम बात करते हैं ना, किसी किसी घर में अंदर बहुत सॉलिड लोग होते हैं, है ना, हमारी मम्मी ऐसी होती है कि आगे, आगे से ऐसा जवाब देंगे ना सामने वाला शर्मा जाए, तो ऐसा ना बात नहीं करता, वो डरता है कि छोड़े इनसे तो क्या ही बात करना है, हमको भी बैंड बजा देंगे हमारी। तो ऐसे वाला सीन है, ये फायदा ही करता है ट्राइकोडर्मा, क्योंकि ये आपका फास्फोरस को, आपके नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करेगा, पौधे को फायदा ही करेगा ट्राइकोडर्मा, क्योंकि कवक है ना, है ना, और दूसरा रोगजनक से बचाएगा। इसके अलावा बैक्यूलोवायरस ऐसे रोगजनक है। बैक्यूलोवायरस की मैं बात करूं तो ये बैक्यूलोवायरस हमारे लिए फायदेमंद है। क्यों? क्योंकि जितने भी कीट होते हैं या संधिपाद होते हैं, आर्थ्रोपोड होते हैं, उससे हमारे पौधों को बचाएंगे, ठीक है। और ये जो है प्रजाति, प्रजाति के लिए स्पेसिफिक होते हैं, बोलते हैं ना किसी को कि भाई प्रजाति विशेष है ये, ठीक है, कुछ इस तरीके के आपके दिखते हैं, ठीक है। जैव उर्वरक की अगर मैं बात करूं तो जैव उर्वरक में हमारा आ जाता है कि जो हमारी जैविक शक्ति को, पौधों की जैविक शक्ति को जो बढ़ाने का काम करता है वो क्या होता है, जैव उर्वरक होता है जी। वो क्या होता है, जैव उर्वरक होता है, ठीक है। चलो, जैसे कि हमारे पास बहुत सारे जीवाणु हैं, बहुत सारे कवक है, साइनोबैक्टीरिया है जो इसके अंदर आते हैं। देखो जीवाणु जो होता है और जो कवक जो होता है, दोनों का अंतर है। जीवाणु हमेशा नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, जैसे आपका जीवाणु ये हो गया या फिर साइनोबैक्टीरिया हो गया, ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करेंगे। कवक जो है फास्फोरस का स्थिरीकरण करती है, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। जैसे कि लेग्यूमिनोसी पौधों के अंदर हमारे पास राइजोबियम नाम से सहजीवी रहता है। राइजोबियम क्या होता है? राइजोबियम होता है कि हमारे पास जो जीवाणु होते हैं, ठीक है, वो सहजीवता में रहेंगे, पौधे को भी फायदा करेंगे, खुद का भी फायदा करेंगे। तो ये जो हमारे लेग्यूमिनोसी, लेग्यूमिनोसी जो दलहन वाले पौधे होते हैं, दलहन वाले पौधों में जो हमारे राइजोबियम होते हैं, राइजोबियम होते हैं, यहाँ पे जीवाणु वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिरीकृत कर देता है, ठीक, ये फायदा कर रहे हैं। दूसरा, दूसरे जीवाणु हैं जैसे एजोस्पिरिलम तथा एजोबैक्टर इंपॉर्टेंट है, ये मृदा में हमें ऐसे मिलेंगे, ये भी वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिर करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से नाइट्रोजन का अवयव बढ़ जाएगा। माइकोराइजा इसी का एग्जाम्पल है, सहजीवी संबंध। माइकोराइजा की बात करें, माइकोराइजा में जीवाणु नहीं कवक होता है। क्या होता है? कवक होता है, ठीक है। अब जो कवक होता है, कवक आपका क्या करेगा? फास्फोरस स्थिर करेगा, ये आपको याद रखना है। ग्लोमस जीनस के बहुत सारे सदस्य होते हैं जो माइकोराइजा बनाते हैं, ठीक है, यानी जो माइकोराइजा के अंदर कवक इस्तेमाल होती है वो ग्लोमस जीनस की होती है। कौन सी? ग्लोमस की होती है, और ये फास्फोरस को अवशोषण करने में हेल्प करती है, ठीक है। अब साथ में आपको ये भी याद रखना है, जैसे ही कोई कवक पौधे के पास आती है तो उस पौधे के पास दूसरे रोगों से लड़ने की क्षमता भी आ जाती है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा साइनोबैक्टीरिया है, कुछ ऐसे सूक्ष्म जीव जो जलीय व स्थलीय दोनों वायुमंडलों में पाए जाएंगे। बैक्टीरिया है तो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करेगा। एग्जाम्पल के लिए एनाबिना, नोस्टोक और ऑसिलेटेरिया, ये इंपॉर्टेंट है। धान के खेत में साइनोबैक्टीरिया महत्वपूर्ण जैव उर्वरक की भूमिका निभाते हैं। नील हरित शैवाल भी मृदा में कार्बनिक पदार्थ बढ़ा देते हैं, जिससे उसकी उर्वरकता बढ़ जाती है, जिससे उसकी क्या हो जाती है, उर्वरकता बढ़ जाती है, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो आपके पास आज के टाइम पे जैव उर्वरक जो है बहुत ज्यादा बड़ी मात्रा में है, ऑलरेडी मौजूद है, ठीक है। और अगर मैं बात करती हूँ इसकी तो नॉर्मली तो रहते ही रहते हैं, पर हमको बाजार में भी पाउच में मिल जाते हैं आजकल, हमको बस डालना होता है, छिड़काना होता है, वो चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी क्लास, ये था हमारा वन शॉट। देखो मैंने आपकी मुश्किल से चालीस मिनट ली होंगी, मुश्किल से मैंने चालीस मिनट ली होंगी। चालीस मिनट के अंदर हमने पूरा एक चैप्टर कंप्लीट कर दिया है, और ये एक ऐसा चैप्टर जो कि आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और मैं बता दूं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी कि who am I, I am Sonia Chahal, Sonia Chahal मेरा नाम है, ठीक है जी। आपको मैं पढ़ाती हूँ जीव विज्ञान, जीव विज्ञान आपको मैं पढ़ाती हूँ, ठीक है जी। और डेली दो से तीन मेरी क्लास होती है, दो से तीन बजे दोपहर को मैं आपको डेली इसी चैनल पे मिलती हूँ। तो आपको क्या करना है, लाइक करना है, दूसरा सब्सक्राइब करना है, ठीक है। सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि रोज़ आपकी क्लासेस होती रहे, ठीक है। लाइक करने के बाद कमेंट करना how was the session and this is the class and thank you so much guys. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में सोमवार को। Good bye.